हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मैं रितु आप सभी के लिए एक और नई स्टोरी के साथ। दोस्तों, स्टोरी स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। इससे हमें एक बार फिर से हिम्मत मिलती है आप सभी के लिए एक और प्यारी सी स्टोरी लाने की। तो दोस्तों, आप सभी हेडफोन्स लगा लें और इस स्टोरी का मज़ा आराम से लें। मेरा दावा है कि ये स्टोरी आपके दिल को छू लेगी। तो दोस्तों, मैंने सुना है कि इंसान जैसा सोचता है उसके साथ वैसा ही होता है। इसलिए इस चैनल पर हम आप सभी के लिए स्टोरीज लेकर आते हैं। जिन लोगों ने हमें अपनी स्टोरीज भेजी हैं उन सभी का पूरे दिल से थैंक्स करते हैं, और जो लोग हमें अपनी सक्सेसफुल स्टोरीज भेज रहे हैं उन सभी का इस चैनल पे स्वागत है। तो कहानी का आप मज़ा लो। आज की कहानी का नाम है Night Husband. मेरा नाम मोहित है। स्टडी कंप्लीट होने के बाद में मैंने एक प्राइवेट फर्म में जॉब कर ली। तो उसके बाद में मेरी माँ ने मतलब मेरे पे शादी का फोर्स किया कि कैसे तेरी मैरिज करवाएं। तो मैं एक लड़की से प्यार करता था, उसका नाम संध्या था। मैं उससे बहुत प्यार करता था। वो एक स्कूल में टीचर की जॉब करती थी। मैंने अपनी मम्मी डैडी से कहा कि मेरी मैरिज इसी के साथ, मैंने संध्या के साथ ही शादी करनी है। तो मेरे मम्मी पापा उसके घर में गए, मतलब सबको मना लिया शादी के लिए और हमारी अच्छी तरह शादी होगी। उसके बाद में थोड़ी देर तो मैंने भी जॉब करी, संध्या ने भी जॉब करी। पर मेरे जो पापा थे मिलिट्री में थे। जब वो रिटायर्ड हुए तो अच्छा खासा पैसा मिला। उस पैसों को हम लोगों ने मतलब एक प्राइवेट जो सॉरी प्राइवेट नहीं गवर्नमेंट जो शॉप होती है, रेडीमेड गारमेंट्स की शॉप, हमने वो मतलब लैंड लिया और बनवाई। उसमें मतलब रेडीमेड गारमेंट रखे। तो किस्मत अच्छी थी कह सकते हैं, हमारी जो शॉप थी वो चल पड़ी, काफ़ी अच्छी चल पड़ी। दो साल में ही मैंने उससे इतना ज़्यादा पैसा कमा लिया कि मैंने सोचा अब मैं अपना घर लूँगा। तो हम लोगों ने बड़ा ही अच्छा सा घर लिया। घर ज़्यादा बड़ा भी नहीं था और ज़्यादा छोटा भी नहीं था, बहुत अच्छा घर था। उसके बाद में फिर मतलब जैसे सब कुछ करते हैं, हम लोगों ने अच्छी तरह उस घर को मतलब सजाया सजोया। उसके बाद में हम लोगों ने शिफ्टिंग करी। जब हम लोग शिफ्ट हुए तो फर्स्ट डे जो था मेरे को बड़ा मतलब रात होते ही, शाम होते ही आठ बजे के करीब मेरे को कुछ अजीब सा लगने लग जाता, एक अजीब सी बेचैनी। तो मैं बड़ा मतलब अजीब सा फील करता था। लेकिन जो मेरी वाइफ थी वो खुश थी। रात होते ही, जब भी रात होती उस घर में मेरे को कुछ अजीब सी फीलिंग्स आती, लेकिन जो मेरी वाइफ थी वो खुश थी। तो इसलिए मैंने फिर उसको मतलब डिस्टर्ब करना अच्छा नहीं समझा। मैंने कहा चलो अगर ये खुश है तो मैं भी खुश हूँ। तो मैंने उससे कुछ भी नहीं बोला। तो मतलब मेरे अंदर से अजीब अजीब भाव आते थे, जैसे कि मैं अपनी वाइफ को रात को बहुत ही ज़्यादा प्यार करना, उससे खुश रखना, उसको गिफ्ट देना, मैं अजीब सा बन गया था। पहले मैं ऐसा नहीं था, लेकिन मैंने सोचा चलो शायद नया घर है, फीलिंग्स है अच्छी। मैंने मतलब सोचा चलो ठीक है।
फिर एक दिन दोपहर का समय था ये, मैं अपने शॉप से निकला। मैं निकला तो अपने घर में आने के लिए, खाना खाने के लिए निकला था, लेकिन पता नहीं क्यों मैंने अपनी गाड़ी घुमा ली, कहीं और ही मैं चला गया। और वहाँ पर जब मैं गया तो ये शायद मेरे अंदर से कुछ और करवा रहा था, मैं खुद नहीं कर रहा था। तो वहाँ पर एक लेडी बैठी हुई थी, औरत, तो वो अपना सिलाई का काम कर रही थी, मतलब टेलर का काम। बहुत ही अलग सी वो लड़की थी, वाइट साड़ी उसने पहनी हुई थी। तो मैंने उसको जाके सीधा बोल दिया, मैं कहा सावी मैं आया हूँ। और मुझे खुद नहीं पता था मेरे अंदर से आवाज़ कैसे निकल रही है, मैं इसको कैसे जानता हूँ। तो और वो एकदम ही खड़ी हो गई, कहती आप? उसने मुझे अंदर बुलाया, चाय दी और मुझे पूछती आप इसके अंदर कैसे? फिर मैंने उससे कुछ अपनी बातें की, बड़ा प्यार उसको जताया। तो अब मैं जाता था सावी के पास चला जाता था, मुझे नहीं पता था मेरे साथ ये ऐसे क्यों हो रहा है, बस मेरे अंदर कोई जैसे शक्ति आ जाती थी और मैं बार बार उस लेडी से, सावी से मिलता था। तो सावी कहती कि मुझे पता ही नहीं चला, मतलब वो मुझे बताती थी, जिस तरीके से वो बातें करती थी मैं समझ गया था कि मेरे अंदर कोई ऐसी चीज़ आ गई है जो एक्सीडेंट में जिसकी मौत हुई है। तो फिर मैं सावी से मतलब अपने आप तो कभी बात नहीं करता था, मैं जानता था ये सब मेरे से कोई और करवा रहा है। सावी का मैं बहुत ही ध्यान रखने लग गया था और जब मुझे होश आता था, कभी-कभी मैं उसके पास ही होता था और मुझे एकदम होश आ जाता था मैं कौन हूँ करके। पर फिर भी अभी इतना सब कुछ हो चुका था कि मैं चाहता नहीं था कि सावी डिस्टर्ब हो जाए। तो आफ्टर ऑल मैं इंसान था, मैं समझता था एक इंसान की फीलिंग्स, मैं किसी को कैसे परेशान कर सकता हूँ। तो इधर मेरी जो वाइफ थी संध्या, वो उसको भी मैं मतलब पता मैं नहीं चाहता था कि इसको कुछ पता चले। तो एक दिन मैं अपने घर में था और ये जो चीज़ मेरे अंदर थी ये मेरे ऊपर इतनी हावी हो गई। ये बार बार कह रही, मेरी वाइफ को कहती मैं सावी को यहाँ लेके आऊँगा, मैं सावी के साथ रहना चाहता हूँ, मैंने सावी को इसी घर में रखना है। मेरे से ये चीज़ कंट्रोल भी नहीं हो रही थी। मेरी वाइफ मुझे बार बार देख पूछ रही है सावी कौन है, सावी कौन है, और मैं बहुत चिल्ला के बोला मेरी पत्नी है ये। और जब उसने ये सुना तो वो बहुत रोई, बहुत रोई, कहती ये कब हुआ, कैसे हुआ। अब मैं उसको क्या बोलता, मेरे अंदर से ये चीज़ बोली जा रही थी। अब मेरे माँ बाप भी जो थे, माता पिता बेचारे देख रहे थे क्या हो गया इसको। अब मेरे को नहीं मेरे को नहीं पता था ये सब मेरे अंदर से वही आदमी करवा रहा है जो मेरे अंदर है। तो फिर लेकिन जब मैं थोड़ा नॉर्मल हुआ तो मैंने कुछ अपनी वाइफ को कुछ नहीं बोला कि हाँ मेरे को कुछ होता है या क्या प्रॉब्लम है, मैंने अपनी वाइफ को कुछ नहीं बोला। तो शाम को फिर वो चीज़ मेरे अंदर आ गई और हैवी हो गई मेरे ऊपर। मैं सावी का सारा सामान लेके अपने घर में आ गया। मैंने एक कमरे में सावी को रखा। अब मैं जो था बेहद एग्रेसिव रहता था और लाल लाल मेरी आँखें रहती थी। मैं हमेशा सावी को ज़्यादा पूछता था और अपनी वाइफ संध्या को कम। तो मेरी वाइफ बड़ी बेचैन हो गई, कहती अगर तुमने मेरे साथ ऐसे ही करना था तो तुमने मेरे से शादी क्यों की? मैं इसको क्या बताता, मैं इसको अब क्या बताता कि मैं जब मैं सही हो जाता था, नॉर्मल हो जाता था, इवन तभी भी मेरी आदत थी मैं अपनी वाइफ को कभी कुछ नहीं बोलता था, डिस्टर्ब नहीं करता था, लेकिन वो इतनी ज़्यादा डिस्टर्ब थी, मैं उसको कभी कुछ बोल भी नहीं पाता था कि हाँ मेरे साथ क्या हो रहा है। बस ये होता था कि अगर मैं बिल्कुल सही हो जाता था तो मैं संध्या के पास आ जाता था और संध्या के हाथ के ऊपर हाथ रख देता था। वो मेरे एक क्वेश्चन मार्क उसके मुंह पे होता था और वो पूछने की कोशिश तो करती थी आखिर क्या हो गया तुम्हें, तुम ऐसे कैसे हो गए हो, लेकिन सच बताऊं तो इन बातों का मेरे पास कोई जवाब नहीं था। तो मैं बड़ा मैं अपने आप में ही मैं रूठा रूठा रहता था अपने आप से ही। तो मेरे पापा का एक दोस्त था, वो पंडित था। तो एक दिन वो अचानक घर में आ गया और जब उसने मुझे देखा ना, वो एकदम ही मेरे को देख के मतलब जैसे कहते हैं ना रुक सा गया। उसने मुझको देखता ही गया और मैं एकदम नज़रें बचा के मैं संध्या के रूम में चला गया। उसने फिर मेरे पापा से बात की, कहता कि तेरे बेटे के अंदर इस टाइम कोई चीज़ है। मेरे पापा कहते क्या? फिर उसने मतलब कहता मैं इसके मतलब पूजा करना चाहता हूँ मैं। तो मेरे पापा कहते करो। तो उसने मुझे बुलाया, बार बार बुलाया, लेकिन मेरे जो अंदर हावी हो चुकी चीज़ थी वो आई नहीं बाहर, उसके पास ही नहीं आई। उसने वहाँ पर मतलब अपना हवन करना शुरू कर दिया बड़ी ज़ोर ज़ोर से। इससे मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही थी। मैं बार बार अपनी गर्दन ज़ोर ज़ोर से हिला रहा था और जैसे गोल गोल गर्दन घुमाते हैं ना, मैं वैसे कर रहा था और मतलब मेरा जो शरीर था वो भी झूम रहा था। और मैं एकदम जाके उसके सामने जब बैठा तो मैं चौंकड़ी मार के बैठ गया उसके सामने और अपना जिस्म भी गोल गोल घुमाने लग गया बैठा बैठा, और अपनी गर्दन को भी बहुत झटके दे दे के गोल गोल घुमा रहा था। फिर उसने मेरा हाथ पकड़ा, कहता सच बोल कौन है तू, इसके अंदर क्या कर रहा है। उस समय जो मेरी पहली मेरी पत्नी थी संध्या और मेरी दूसरी पत्नी जो थी सावी, वो भी आ गई। तो अंदर से मैं, मेरे अंदर से वो चीज़ बोल पड़ी उस टाइम, कहती कि मेरा नाम उदय है। तो कहता उदय तुम्हारी मौत कैसे हुई? तो मैंने मतलब जो मेरे अंदर चीज़ थी उसने बताया कि एक एक्सीडेंट हुआ था, उसमें मेरी मौत हो गई। तो कहता तू यहाँ पर ठहरा कैसे है ये बता। कहता मैं जो मेरे कपड़े थे उस पर थोड़ा सा खून लगा हुआ है, वो इस समय भी मेरी पत्नी के पास है। कहता कौन सी पत्नी के पास है? कहता सावी के पास है। सावी को बोला हाँ। सावी कहती हाँ। कहते वो लेके आओ। बस उसके बाद में जब वो कपड़ा लेके आए तो उसने वो कपड़ा अपने पास रख लिया और उसको हुक्म दिया, इस, इसके अंदर से कहता, निकल और जा, तेरे को मैं अभी आज़ाद करता हूँ, बस चले जा यहाँ से, फिर हम कुछ नहीं करेंगे। मतलब मतलब तेरे को नुकसान नहीं पहुँचाएँगे। तो वो निकल के मतलब चला गया और उसने वादा किया कि मैं दोबारा इसके शरीर में नहीं आऊँगा। लेकिन एक वादा उसने ये भी लिया कि मेरी पत्नी जो है सावी, उसको अच्छे तरीके से रखा जाए, उसको इस घर से ना निकाला जाए, क्योंकि मैं इस घर का मालिक था पहले। तो हमें पता चल गया फिर कि जब वो मेरे अंदर से निकला तो अब हम सब जान चुके थे कि जो उसकी पत्नी थी सावी, उसके साथ वो इसी घर में रहता था आदमी। तो उसका एक्सीडेंट हुआ तो उसने जो लास्ट कपड़े रह जाते हैं तो उसने वो कपड़े जो थे वो सावी ने संभाल के रखे हुए थे कि हाँ अपने पति की याद में। तो अब हम सब बात समझ गए थे और ये था कि सावी अब डर गई थी कि मेरा क्या होगा। और मेरे अंदर से जब ये चीज़ निकली तो सभी अब अपने अपने मतलब रास्ते हो गए। मैं भी अपने कमरे में आ गया। मेरे पापा और मेरे मम्मी थे, उसी पंडित से बात करने लग गए कि मतलब आप आते रहा करो घर में वगैरह वगैरह जो भी है। तो मैं अब इतना मैं अंदर से ही बड़ा परेशान हो गया। मैंने कहा कि अब मैं अब क्या करूँगा कि संध्या को ये बोल दूँ कि तू इस घर से चली जा, तो सॉरी सा, सावी को। मैं समझ नहीं पाया। और संध्या जो थी अब वो बड़ी रिलैक्स थी कि हाँ मेरा जो हस्बैंड है वो ही मेरा ही है, मुझे बहुत प्यार करता है। तो बस मैं थोड़ी देर लेटा रहा लेटा रहा क्योंकि मेरा शरीर भी बड़ा टूट रहा था। तो पाँच छः दिन तो ऐसे ही मेरी जो वाइफ थी संध्या, वो मेरी सेवा करती रही और वो बड़ी खुश थी कि हाँ अब जो मेरा पति है मोहित वो सिर्फ मेरा ही है। तो लेकिन मैं अंदर से जो था मेरे को पता था कि इस समय सावी को कितनी तकलीफ़ हो रही होगी, वो सोच रही होगी मैं कहाँ जाऊँ, क्योंकि वो किराए के मकान में रहती थी। मैं बहुत कुछ सोच रहा था और मेरा ये मन नहीं था कि मैं उसको निकालूं। तो मैं जब ठीक हुआ तो बीच में ही मैं उठ के मतलब इन्हीं दिनों में मैं संध्या के सावी के रूम में मैंने नॉक किया। सावी ने दरवाज़ा खोला, मैं कहा मैं अंदर आ सकता हूँ? उसने सर हाँ में हिलाया। मैं एक चेयर पे बैठ गया। तो कहती मैं आपके लिए चाय बनाती हूँ। मैंने कहा नहीं आप प्लीज़ पहले बैठो, मेरी बात सुनो। तो वो बैठ गई। मैंने उसको बोला साफ, मैंने कहा देखो सावी, जो भी हुआ जैसा भी हुआ, मैंने कहा मैं तो ये मानता हूँ ना कि तुम मेरी पत्नी रह चुकी हो। वो कहती हाँ। तो मैंने कहा मैं तुम्हें इस घर से नहीं निकालना चाहता। तो उसने कुछ नहीं बोला। तो मैंने उसको हमारे का हिस्सा हो, क्या तुम भी हमें अपना ही मानती हो, हमें मानती हो कि हम भी तुम्हारे ही हैं? तो उसने कहा हाँ मैं तुम लोगों को अपना ही मानती हूँ। तो मैंने कहा अगर हम लोग आपको अपने पास रख लें तो आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं? वो कहती नहीं। तो मैंने उसको साफ बोला, मैंने कहा तुम मेरी दूसरी पत्नी बन के रहोगी?
तो उसने हाँ मिस मतलब बोला, कहती हाँ मैं बन के रहूँगी। तो अब मेरे को मेरी अपनी वाइफ को मनवाना, मनाना था। संध्या तो मान चुकी थी तो सॉरी, सावी तो मान चुकी थी तो मैं अपने रूम में आया और मेरी वाइफ अब देख रही थी कि कहती है आप सावी के रूम में गए थे? मैंने कहा हाँ। अब मैं क्या बोलता उसको? कहती किस लिए? मैंने कोई जवाब नहीं दिया। मैं उसको क्या बताता मैं किस लिए गया उसके कमरे में। तो मैं अपने अब काम पे जाने लग गया। अब घर का ये माहौल था कि मतलब जो मेरी वाइफ थी संध्या, वो सावी को बर्दाश्त नहीं करती थी कि अब मैं ये चाहता था कि हाँ मैं किसी तरीके से बेचारी को रख लूँ, क्योंकि उसकी आत्मा, उदय की आत्मा मैं चाहता नहीं था दुखी हो। तो और मेरे माँ बाप जो थे वो मेरे को कभी कुछ बोलते ही नहीं थे, क्योंकि मैं अपने माँ बाप का एकलौता लड़का था, तो वो कभी भी नहीं कुछ बोलते थे हाँ तू ये कर तू वो कर। वो तो जैसे मैं जो बोलता था वो सभी मेरी बातें मानते थे। तो फिर मेरी जो वाइफ थी संध्या, उसको प्रेगनेंसी हुई, तो घर में बड़ा अच्छा सा माहौल आ गया, तो खुशियाँ मनाते हम लोग, कोई छोटी मोटी भी चीज़ आती तो हम लोग खुशियाँ मनाते। फिर मैंने गाड़ी, एक नई गाड़ी ली, तो मैंने बहाने से ही सबको बोला, मैंने कहा आज हम सभी डिनर के लिए जाएंगे बाहर, तो आप लोग सभी तैयार रहना। अब मैं ये चाहता था कि मतलब मेरे साथ सावी भी जाए, तो रिएक्शन मैं देखना चाहता था पूरे घर का क्या होगा, क्योंकि ये सब भी बातें धीरे धीरे होती हैं, एकदम तो सब कुछ हो नहीं जाता। तो मेरी सभी लोग तैयार हुए, जब मैं शाम को आया तो सभी तैयार थे, सिर्फ एक सावी ने कपड़े नहीं सही पहने थे। मैंने सावी को बोला, मैंने कहा सावी आपको स्पेशल कहना पड़ेगा, बाहर जा रहे हैं हम लोग, सबको बोला था तो आपको भी बोला था। अब जो मेरी वाइफ थी संध्या, वो मेरे को घूरने लग गई। तो सावी को मैंने ज़बरदस्ती बोला, मैंने कहा जाओ जाके आप कपड़े पहन के आओ, हम सब फैमिली सारा जा रहा है ना, तो आप फैमिली से अलग हो। तो मेरी वाइफ से मतलब मेरी वाइफ को बहुत गुस्सा आया, संध्या को बहुत गुस्सा आया कि मैंने सावी को भी पूछा। तो उसके बाद में मैं, हम लोग सभी डिनर पे गए। डिनर पे भी जब ये लोग बैठे तो मैं तो बीच में बैठ गया, सेंटर टेबल जिसे बोलते हैं, जो मतलब होता है ना किनारे का, उसमें मैं बैठ गया। मैं सब देखना चाहता था मेरी फैमिली में हो क्या रहा है। हम लोगों ने बड़ी अच्छी तरीके से खाना खाया। तो मैंने बीच में संध्या को बोला भी, मैंने कहा ये जो दिन है ये आपके खुश रहने के दिन है, आपको खुश रहना चाहिए। तो वो चुप रही। फिर बस थोड़े दिनों में हमें पता चला कि हाँ जो सावी है वो भी प्रेग्नेंट है। अब जो मेरी वाइफ थी वो बेहद चिढ़ रही थी कि हाँ सावी को भी प्रेगनेंसी है। तो मैं क्या बोलता, ये सीधा डायरेक्ट तो मैं बोल नहीं सकता था उदय का बेटा है या फिर मेरा बेटा है, लेकिन मैं उसको ये भी धक्का भी नहीं दे सकता था अपनी फैमिली से। फिर मैंने सोचा कि मैं डायरेक्ट अपने पूरे परिवार को बिठा के बात करूँगा कि संध्या तुम चाहती क्या हो। मैंने ऐसे ही किया, मैंने साफ बोल दिया कि आज हम, मैं आऊँगा और हम लोग अपनी फैमिली की बात करेंगे। तो मैं आया, मेरी जो वाइफ थी संध्या, उसने खाना लगा के रखा टेबल पे, हम सभी बैठे, उसमें भी सावी नहीं आई। मैंने सावी को स्पेशल उसके रूम में नॉक किया।
फिर मैंने अपना जो फैसला था, अब अपना फैसला सुनाने की टाइम आ गया था। तो मैंने अपनी वाइफ को बोला, मैंने कहा, संध्या, आप जानती हो कि हमारे साथ सावी रहती है? उसने सर में, सर हिलाया, कहती हाँ मैं जानती हूँ। तो मैंने कहा, आप ये चाहती हो कि हम जो सारा फैमिली है, अगर हम कुछ ऐसा काम करें जिससे उदय की आत्मा को तकलीफ़ हो, आप ये चाहती हो कि ऐसा हो? वो कहती नहीं। तो मैंने कहा, इसका बस एक ही तरीका है कि हम लोग अगर उसकी आत्मा को हम खुश देखना चाहते हैं तो सावी हमारे साथ रहे। तो मेरी दूसरी पत्नी, जब मैंने अपनी दूसरी पत्नी बोला तो मतलब मेरी जो वाइफ थी सुधा, वो बेहद डिस्टर्ब हो गई। कहती, तुम मेरे से प्यार करते हो कि उससे प्यार करते हो? मैंने कहा, अभी प्यार की बात नहीं है, प्यार बाद में है, पहले इंसानियत है। मैंने कहा, मैं, मैंने जिस कंडीशन में उसको देखा है कि पहली बार जब मैं उसके घर गया तो वो कपड़े सिलाई करने वाली मशीन के सामने बैठ के कपड़े सिलाई कर रही थी, दर्जी, टेलर टेलर का काम कर रही थी वो। और मैंने कहा, उसने वाइट साड़ी पहनी हुई थी। मैंने कहा, उसको बहुत तकलीफ़ में उसके हस्बैंड ने देखा है, वो मेरे साथ उसको छोड़ के गया, मैं उसको धक्का नहीं मार सकता अपने घर से। बस अब मेरे माँ बाप थे, वो सुधा को मनाने लगे हुए थे, पर मैं चाहता नहीं था कि सावी कैसे भी इस घर से जाए। फिर बात मतलब धीरे धीरे बनी गई। मेरी वाइफ थी जो उसने सुधा मतलब सावी को अपना लिया और फिर धीरे धीरे सब कुछ बेटर हो गया। सावी का भी बेटा हुआ, संध्या का भी बेटा हुआ और मैंने सावी को भी अपनी दूसरी पत्नी के रूप में अपने घर में रखा। आज मैं अपने साथ मतलब बहुत खुश हूँ कि हाँ, मेरी जो वाइफ हैं दोनों ही मुझे बहुत प्यार करती हैं, दोनों मेरी इज्जत करती हैं और बच्चे भी मेरे कंट्रोल में हैं। तो दोस्तों, ये मेरी छोटी सी स्टोरी थी। I hope आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। Thank you so much. तो दोस्तों, आई होप आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, आई होप जो आपकी सराउंडिंग्स हैं हमेशा प्यार से भरी रहें, आपके लव वंस, आपके डियर वंस, आपके नियर वंस हमेशा आपके साथ रहें, आपके ऊपर प्यार की बारिश हो और गॉड हमेशा आपको अच्छी अच्छी चीज़ों से ब्लेस करता रहे। Thank you so much, thank you for your support. जय हिंद, वंदे मातरम।